पुलिस लोग जाता है बेचारे को क्या बतवेगा, दूसरा को बतावेगा तो मार देगा। दारू तो जाता है पैंक न करके स्कूटर पर धर के, अब झोला न करके पढ़े वाला बुतरू नियन लेके जाता है। एप्लीकेशन कितना एप्लीकेशन हमारा ही पास दबा हुआ है गांव ने, कोई के नहीं सुनवाई। आए आए हैं पक अंतिम बार बिकता है, सगर दारू बिकता है, चंदा लक्ष्मणपुर में दारू बिकता है, कहाँ नहीं दारू बिकता है।
मुख्यमंत्री Nitish कुमार का जनता दरबार लग रहा है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी आए हैं मुख्यमंत्री से मिलने के लिए। यूं कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री के गृह जिले के लोग हैं, वो मुख्यमंत्री से मिलने आए हैं, कल्याण बिघा से आए हैं। लेकिन बताते चले कि प्राइवेट नौकरी में थे, रेलवे में काम करते थे, लेकिन उनका हाथ कट गया था। कई दिनों से आ रहे हैं, मुख्यमंत्री से मिलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री तीन साल से।
तीन साल से दरवाजा खटखटा रहे हैं
कहाँ से आए हैं आप, पहले बताएं आप।
कल्याण बिघा से।
हाँ, क्या काम है आपको मुख्यमंत्री से इतने दिनों से मिलने आ रहे हैं?
मैं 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 ये विरोध करता हूँ, मेरा गांव के मुख्यमंत्री जो किसी तरह से उसने काम लगवा दे। आओ मैं क्या कहूँगा। और कहते हैं दारू दारू तो कहाँ बंद हुआ, बेलदरिया पर कल्याणी बिघा बिकबे करता है, हरनौत ने दारू बिकबे करता है, सांझ के पुलिस लोग जाता है गाड़ी लेके घूर जाता है, नौसा ने दारू बिकबे करता है, मिसी ने दारू बिकबे करता है, डीहरा ने दारू बिकबे करता है,
मुख्यमंत्री तो कहते हैं बिहार में दारू बंद है, नहीं बिकता है।
बिकता है सगर दारू बिकता है, चंदा लक्ष्मणपुर में दारू बिकता है, कहाँ नहीं दारू बिकता है, सगर बिकता है। पुलिस लोग जाता है बेचारे को क्या बतवेगा, दूसरा को बतावेगा तो मार देगा। दारू तो जाता है पैंक न करके स्कूटर पर धर के, अब झोला न करके पढ़े वाला बुतरू नियन लेके जाता है।
कल्याण बिघा से आए हैं आप, कितने दिनों से मुख्यमंत्री के पास आवेदन दे रहे हैं और मुलाकात नहीं हुई है?
हाँ, मुल्कान तो हमारा आवेदन होगा, पहले तो आवेदन हम दिए थे होता पर ही पहले लगता था लिख पढ़ के होता पर अथी एप्लीकेशन तो पहले तो जनता दरबार तो साल भर से पता हुआ, मैं अनपढ़ आदमी हूँ तो लग, लगाइला हो गया बारहवें महीना इसने लिखल होगा, देखिए
अच्छा, अभी तक मिलने का नहीं मिला है।
मिलने का नहीं हुआ। आ जाता है लोग देखते हैं मोबाइल पर लोग को कि जाता है उसको पीओ लेके जाता हो गया चल गए चलो हो गया काम। और लिख पढ़ के क्या फोन से बात करते हैं, कोई ये कल्याणों नहीं हुआ तो होता है। और झूठे हमको लगता है जनता दरबार गांव के तो हमको कर ही नहीं रहे हैं तो बाहर के क्या करेंगे।
अच्छा, मुख्यमंत्री झूठ बोलते हैं।
तो झूठ नहीं बोलते तब गाँव के हम लोग को तो सुने कि जनता दरबार में काम ही नहीं हुआ है।
अच्छा, जो जाता है आपके गांव से उसका भी काम नहीं होता।
कहाँ हम को तो सुनबे नहीं किए, गाँव के को बतावे लला हम हम तो सुनबे नहीं किए अभी गाँव के, हम तो गाँव के हैं। तीन चार को बेचारा फटते भटकते वो तो मरियो गया, उसको वृद्धा पेंशन बनने के आया कॉलोनी मिला, हरिनारायण बाबू कॉलोनी दिए, आज तक वीडियो उसको बेटा टहले को चमार था उसको टहलाते टहलाते व्यस्त कर दिया बेचारा, वो मर गया। वीडियो सी ओ मांगता है घूस, गांव के हरनौत के बोलते हैं प्रखंड के।
मतलब मुख्यमंत्री जो बात बोलते हैं उसके बाद भी बी डी ओ सी ओ घूस मांगते हैं।
नहीं लिख के यहाँ दे देते हैं ना विधायक जी हरिनारायण बाबू, तैयो नहीं उनको बात रखते हैं, जखनी हाँ हाँ कर लेते हैं, क्या दोनों ने मेल करते हैं जब पते नहीं लगता है।
अच्छा, मतलब मुख्यमंत्री या उनके कोई अधिकारी कुछ नहीं सुनते आप लोग का।
वो लोग नहीं सुनते गांव के। वो कभी कहते हैं पंकज पांडे जी मांगते हैं पैसा कॉलोनी ने, हमको कॉलोनी आल था सुनील का, पूछिएगा मीडिया वाला से, कि हमको कॉलोनी आल था अभी तक नहीं दिया, साल भर हो गया, तो अगर मतलब पहुँचे नहीं हमको तो क्या देगा, पैसा देंगे तो देगा।
अच्छा, क्या फरियाद लेके आए मुख्यमंत्री के पास आज?
हम ये आए थे अपना अथी लेके कंपनी के बारे आए थे, कॉलोनियों आले कॉलोनियों नहीं दे रहा है। अभी जाएंगे हरिनारायण बाबू ही देखिए एप्लीकेशन दिए हैं, देखो गांव के दिया है, मेरा मानता है कुल ओती पर ही बगले के एगो गांव बोलता है बस्ती, देखिए कुल गांव के लिख के दिया है कि जाओ लेके आओ, देखो फुनते की तो ये मांगा है पंचायत भवन, पंचायत भवन अभी तक मिला है।
तो यही सब शिकायत लेके मुख्यमंत्री के पास आए, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं सुन रहे हैं आप लोग की बात।
नहीं सुन रहे हैं, ढेर दिन से एप्लीकेशन, कितना एप्लीकेशन हमारा ही पास दबा हुआ है गांव ने, कोई के नहीं सुनवाई, आए आए हैं पक अंतिम बार।
इसके बाद नहीं आएंगे।
बाद नहीं काम नहीं करेंगे तो कहा कहते हैं कि बहुत काम करते हैं, जाते हैं बड़ी दूर दूर के, हमको बहुत गाँव में तो इसको नहीं काम हो रहा है, गाँव में काम इनको हुए हैं, गाँव में नहीं काम हुए हैं।
क्या नाम है आपका?
सुनील यादव।
सुनील यादव।
हाँ।
चलिए शुक्रिया। तो आप सुन सकते हैं पहले कि एक ऐसे लोग आए हैं जो मुख्यमंत्री के गृह जिले या यूँ कह लें कि उनके गांव से आए हैं, उसके बाद भी मुख्यमंत्री उनकी नहीं सुन रहे हैं। और इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कह दिया है कि उनके गृह ज़िले की बात कर ले या उनके गांव की बात कर ले, वहां पर भी शराब धड़ल्ले से बिक रहा है, कई अफसर जो हैं उसमें संलिप्त हैं और उसके बाद भी शराब का कारोबार तेज़ी से चल रहा है। मुख्यमंत्री लगातार झूठ बोलते हैं, उनकी बातें नहीं सुनते हैं, जब काम कराने आते हैं तो अफसरशाही हावी हो जाता है। और अगर इस तरीके का बयान मुख्यमंत्री के गृह ज़िले यूँ कह लें कि उनके गाँव के लोग कह रहे हैं, तो आप सोच सकते हैं कि बाकी जो फरियादी अंदर आते हैं उनका क्या होता होगा। हालांकि जो लोग आए हुए हैं उनसे मिलने के लिए, उनका भी ये कहना है कि मुख्यमंत्री के पास जो लोग आते हैं उसके बाद कई लोग ऐसे हैं जो मर भी गए, उसके बाद भी उनकी बातें मुख्यमंत्री के द्वारा नहीं सुनी गई। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें dtvbharat.